हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों, हिंदी मुहावरे की इस कड़ी में आज हम आपको जानकारी देंगे ई ई उ ऊ और ए आई से शुरू होने वाले मुहावरों के बारे में। तो आप भी हो जाएं तैयार और हमारे साथ साथ पढ़ें ई ई उ ऊ और ए आई से शुरू होने वाले कुछ महत्वपूर्ण मुहावरे। तो बच्चों, आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये हैं ई ई से शुरू होने वाले मुहावरे। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ईद का चांद होना, इसका मतलब क्या होता है? बहुत दिनों के बाद दिखाई देना। तो आप यहाँ पर लिखेंगे बहुत दिनों के बाद दिखाई देना। और वाक्य बनेगा, तुम्हें देखने को तरस गए मित्र, तुम तो ईद का चांद हो गए। इस प्रकार आप वाक्य लिख सकते हैं। दूसरा मुहावरा यहाँ पर आपके लिए, ईंट का जवाब पत्थर से देना, यानी कि किसी दुष्टता का करारा जवाब देना। भारतीय सेना ने शत्रु का सामना करते समय ईंट का जवाब पत्थर से दे दिया। तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। इसी प्रकार से ईंट से ईंट बजाना, आप देख रहे हैं यहाँ पर ईंट से ईंट बजाना, इसका मतलब क्या होता है? सर्वनाश करना। कारगिल युद्ध में भारतीय सैनिकों ने पाकिस्तानी सेना के घुसपैठियों की ईंट से ईंट बजा दी। और इसके बाद अगला मुहावरा इसी कड़ी में, इधर उधर करना, यानी कि टाल मटोल करना। अब इधर उधर मत करो, मुझे मेरी पुस्तक दे दो। आप भी करते हैं ना कई बार इधर उधर, यानी कि किसी काम को न करना तो टाल मटोल कर देते हैं। अगला मुहावरा आपके लिए, इधर की दुनिया उधर होना, यानी कि कोई अनहोनी बात का होना। और वाक्य लिखेंगे, चाहे इधर की दुनिया उधर हो जाए पर मैं वहाँ नहीं जाऊँगा। और अगला है मुहावरा, इधर की उधर करना। आप देख रहे हैं यहाँ पर इधर की उधर करना, यानी कि चुगली करना। कई बच्चों की आदत होती है ना इधर की उधर करना। तो यहाँ पर वाक्य लिखेंगे आप, अनीता को कुछ भी बताना बेकार है, वह तो इधर की उधर करती रहती है। और इसके बाद अगला है यहाँ पर मुहावरा, इंद्र का अखाड़ा, यानी मौज की जगह होना। भाइयों, यह शराब खाना नहीं, यह तो इंद्र का अखाड़ा है, यानी कि जहाँ पर आप मौज मस्ती कर सकते हैं। और इसके बाद अगला मुहावरा इसी कड़ी में, ईमान बेचना, यानी कि बेईमानी करना। लोग पैसे के पीछे अपना ईमान बेचते फिरते हैं। और इसके बाद अगला मुहावरा आप देखें, इतिश्री होना। इतिश्री होना का मतलब होता है समाप्त होना। वह इंसान का काम तो इतिश्री हो चुका है, यानी कि उस इंसान का काम इतिश्री हो चुका है, यानी समाप्त हो चुका है।
और अगला मुहावरा, इस हाथ से लेना उस हाथ से देना, इसका अर्थ होता है हिसाब किताब बराबर करना। हम तुमसे ये सौदा कर लेते, लेकिन ये काम इस हाथ लेने और उस हाथ देने का होगा। इस प्रकार से आप लिखेंगे। और इसके बाद यहाँ पर अगला मुहावरा आपके लिए जो है उ ऊ से शुरू होने वाले कुछ मुहावरे, आप इन्हें अपनी नोटबुक में भी नोट कर सकते हैं। जैसे कि पहला मुहावरा है यहाँ पर उसे ऊँट के मुंह में जीरा, तो इसका अर्थ होता है आवश्यकता से कम वस्तु। जैसे कि आप वाक्य लिख सकते हैं, रात दिन मेहनत करने वाले मजदूर के लिए दो रोटियां ऊँट के मुंह में जीरे के समान हैं। और अगला मुहावरा उल्टी गंगा बहाना, यानी रीति विरुद्ध काम करना। यहाँ पर आप लिखेंगे वाक्य, अरे भाई मेरे चरण छूकर क्यों उल्टी गंगा बहाते हो, मैं तो तुमसे छोटा हूँ। और इसी प्रकार अगला मुहावरा है उंगली पर नचाना, यानी अपने बस में कर लेना। और वाक्य लिख सकते हैं आप, वह कमा कर देता है इसलिए वह सारे घर को उंगली पर नचाता है। अगला मुहावरा उड़ती चिड़िया पहचानना, यानी राज की बात दूर से जान लेना। और वाक्य बना सकते हैं आप, उसे उड़ती चिड़िया पहचानना आता है, यानी कि वह पूरी राज की बातें जान लेता है। इसके बाद अगला मुहावरा उन्नीस बीस का अंतर होना, यानी बहुत कम अंतर होना। वाक्य होगा, राम और श्याम की शक्ल में बस उन्नीस बीस का अंतर ही है। इसके बाद अगला उड़ती खबर, यानी अफवाह होना। हमें किसी भी उड़ती खबर पर विश्वास नहीं करना चाहिए। इसी प्रकार अगला मुहावरा होगा उल्लू का पट्ठा। सुना है ना आपने कई बार उल्लू का पट्ठा। उल्लू का पट्ठा मतलब होता है बेवकूफ़ होना। वह तो उल्लू का पट्ठा है, वह अकल से काम कैसे लेगा। इस प्रकार आप वाक्य लिख सकते हैं। अगला होगा मुहावरा उल्लू बनाना, यानी कि पागल बनाना। कई बार एक दूसरे को उल्लू बना देते हैं ना लोग, तो यहाँ पर होगा वाक्य बना सकते हैं आप, सुधा को उल्लू बनाना बहुत कठिन है, वह सब कुछ पहचान लेती है। इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। और उसके बाद अगला मुहावरा उधेड़ बुन में पड़ना, यानी सोच में पड़ जाना। यहाँ पर लिखेंगे आप पड़ जाना, सोच में पड़ जाना। जब अचानक कोई मुश्किल आ जाती है तो कोई भी व्यक्ति उधेड़ बुन में पड़ जाएगा। तो यहाँ पर आप जो है ध्यान रखिए, यहाँ पर लिखेंगे पड़ जाएगा। और इसके बाद अगला मुहावरा आपके लिए उल्टे अस्तुरे से मुड़ना, यानी कि मूर्ख बनाकर ठगना। उस ढोंगी ने आज मुझे उल्टे अस्त्रे से मुड़ लिया। तो यहाँ पर अस्त्रे की जगह पे आप लिखेंगे उस तरह। क्या लिखेंगे आप? उस तरह। यहाँ पर लिखेंगे आप उस तरह, उल्टे उस तरह उल्टे उस तरह में पड़ना से मूंडना मतलब मूर्ख बनाना या मूर्ख बनाकर ठगना। उस ढोंगी ने आज मुझे उल्टे उस तरह से मूंड लिया। मूंडना क्या होता है? बाल बनाना, सिर के पूरे के पूरा गंजा कर देना। और इसके बाद अगला मुहावरा आप समझ सकते हैं, उंगली पकड़कर पहुंचा पकड़ना, यानी कि थोड़ी की, की जगह पर जगह पूरा लेने की इच्छा रखना। आपने कई बार देखा होगा सड़क पर चलते हैं ना रिक्शे वाले, और उस रिक्शे पे कितने होते हैं? तीन टायर होते हैं। जब आगे का टायर जो है सड़क में कहीं पर बीच भीड़ में घुस जाता है तो पीछे के दो टायर भी निकल ही जाते हैं। तो क्या होता है, इसे कहते हैं उंगली पकड़कर पहुंचा पकड़ना, या किसी व्यक्ति को आप क्या है थोड़ा सा सहारा देते हैं और वह सिर आपके सिर में चढ़ जाता है, तो इसे बोलते हैं उंगली पकड़कर पहुंचा पकड़ना, यानी कि थोड़ी जगह पूरा लेने की इच्छा करना, थोड़ी की जगह पूरा लेने की इच्छा करना। और यहाँ पर वाक्य लिख सकते हैं आप, मोहन से सावधान रहो, वह तो उंगली पकड़कर पहुंचा पकड़ने वाला आदमी है। और इसके बाद अगला लिख सकते हैं आप, उंगली उठाना यानी कि दोष देना। किसी पर उंगली उठाना मतलब दोष देना होता है ना, तुमने बिना कुछ सोचे मुझ पर उंगली क्यों उठाई। और इसके बाद अगला मुहावरा उल्टी माला फेरना यानी कि बुरा सोचना। हमारी दादी जी तो हमेशा ही उल्टी माला फेरती रहती है। इस प्रकार आप लिख सकते हैं। अगला मुहावरा होगा आपके लिए उठा न रखना यानी कमी न छोड़ना। तुम क्या चाहते हो, जब बोलना शुरू करते हो तो चुप ही नहीं होते हो, तुम तो बातों को उठा रखने वाली बात करते हो। तो यहाँ पर आप इसको अण ना लिखें, उठा रखने वाली बात करते हो। और अगला मुहावरा आप देख सकते हैं उल्टी पट्टी पढ़ाना यानी कि और का और कहकर बहकाना। और वाक्य बनेगा, तुम हमारे बच्चों से बात मत किया करो, तुम उन्हें उल्टी पट्टी पढ़ाते हो। यहाँ पर लिखेंगे आप पढ़ाते हो। और इसके बाद अगला मुहावरा आप देखें, ऊंची दुकान फीका पकवान यानी कि ऊपरी दिखावा करना। वैसे तो दुकान इतनी बड़ी है और पकवान बिल्कुल फीका, या तो वही बात हुई कि ऊंची दुकान फीका पकवान वाली बात हुई। और इसी प्रकार आप अगला मुहावरा देख सकते हैं, उड़द पर सफ़ेदी के बराबर भी शर्म नहीं यानी कि बेहया होना। रमेश की आंखों में तो उड़द पर सफ़ेदी के बराबर भी शर्म नहीं है। इसे आप बेशर्मी भी कह सकते हैं, बेशर्मी होना। और अगला मुहावरा आप देख सकते हैं, उठा पटक करना यानी कि तोड़फोड़ करना। वह तो हर मामले में उठा पटक करता है। इसके बाद उसका कोई सानी न होना यानी बहुत होशियार होना। उसको काम करने में महारत हासिल है, उसका दिनेश अपने की कोई सानी नहीं है। और अगला है मुहावरा आपके लिए, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। सुना है आपने, कई बार सुना होगा ये मुहावरा। उल्टा दोष देना मतलब एक तो सुरेश ने गलती की और ऊपर से मुझे ही डांटे जा रहा था, या तो उल्टा चोर कोतवाल को डांटने वाली बात हुई। तो इस प्रकार से आपने देखे यहाँ पर ऊ से संबंधित मुहावरे। इसके बाद आइए देख लेते हैं ए आई से संबंधित कुछ और मुहावरे। तो यहाँ पर देख रहे हैं ना बच्चों आप, ये हैं ए आई से शुरू होने वाले मुहावरे।
यहाँ पर आपके लिए पहला है एड़ी चोटी का पसीना एक करना, यानी कि बहुत मेहनत करना, और ये काम पूरा करने के लिए उसे एड़ी चोटी का पसीना एक करना पड़ेगा। इस प्रकार आप वाक्य लिख सकते हैं। इसके बाद अगला मुहावरा आप देखें, एक आंख न भाना यानी अच्छा न लगना। बेटे के साथ तुम्हारा व्यवहार मुझे एक आंख नहीं भाता। जब कोई बुरा व्यवहार करता है ना तो आपको एक आंख भी नहीं भाता, यानी कि आपको वह अच्छा नहीं लगता। इसी प्रकार से एक और एक ग्यारह होना यानी एकता होना, और वाक्य बनेगा पहले वो अलग अलग रहते थे तो लोग उन्हें स्टेट लोग कहते थे, लेकिन अब तो एक एक ग्यारह हो गए हैं, अब लोग उनसे डरने लगे हैं। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, वाक्य फिर से एक बार देखें, पहले वो अलग अलग रहते थे तो लोग उन्हें परेशान करते थे, लिख सकते हैं आप यहाँ पर स्टेट ना लिखें, यहाँ पर लिखें परेशान करते थे, लोग उन्हें परेशान करते थे, परेशान करते थे, लेकिन अब वो एक और एक ग्यारह हो गए, अब लोग उनसे डरने लगे हैं। जब दोनों मिल गए ना तो काफ़ी ताकत बन जाती है बच्चों। और इसके बाद अगला मुहावरा आप देख सकते हैं, एक टांग पर खड़ा होना। आप देख रहे हैं यहाँ पर एक टांग पर खड़ा होना, काम के लिए तैयार रहना। जैसे आप रहते हो पढ़ाई के लिए एक टांग पर खड़े रहते हो, यानी कि हमेशा हरदम तैयार रहते हो। और मुहावरा होगा जब तक बहन की शादी नहीं हुई वह एक टांग पर खड़ा रहा। आपके लिए बन सकता है कि जब तक रमेश पास नहीं हो गया वह एक टांग पर खड़ा रहा, हो सकता है ना ऐसे। और इसी प्रकार अगला मुहावरा है एक लाठी से हाँकना, यानी सबके साथ एक जैसा व्यवहार करना। और वाक्य बनेगा सब लोगों को एक लाठी से हाँकना कोई बुद्धिमानी नहीं है। इसके बाद अगला मुहावरा आप देखें, एक हाथ से ताली न बजना, यानी कि दूसरे के बिना काम न होना। कभी भी एक हाथ से ताली नहीं बजती, गलती दोनों की है। और इसके बाद ए आई से शुरू होने वाले अन्य मुहावरे, ऐसी तैसी करना मतलब बेइज्जती करना। सबके सामने, यहाँ पर आप लिखे सामने उसने अपने ही बड़े भाई की ऐसी तैसी कर दी। और इसी प्रकार एक घाट का पानी पीना, इसका मतलब एकता होना। सनम और शबनम दोनों ही एक घाट का पानी पीती हैं। इस प्रकार आप इसका वाक्य लिख सकते हैं। इसके बाद अगला मुहावरा देखें, एक ही थैली के चट्टे बट्टे होना, यानी सब एक से बुरे व्यक्ति, यानी कि सारे के सारे एक जैसे व्यक्ति होना। तो यहाँ पर आप से बुरे की जगह पर लिख सकते हैं एक सब एक से बुरे व्यक्ति होना, यानी कि एक ही जैसे सारे के सारे बुरे व्यक्ति होना। और वाक्य बनेगा राम और श्याम से क्या कहते हो, वे तो एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, यानी कि कोई किसी में कोई अंतर नहीं है। और एक ही नाव में, एक ही नौका पर सफ़र करना या एक ही नाव में सफ़र करना, सवार होना, तो इसका अर्थ होगा एक जैसी स्थिति होना। रमेश और सुरेश तो एक ही नौका में सवार दो आदमी हैं। तो इस प्रकार से आपने देखे बच्चों यहाँ पर ई ई, उ ऊ और ए आई से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण मुहावरे हमने आपको यहाँ पर दिखाए। उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ आए होंगे और आप इन्हें अपनी नोटबुक में भी नोट करेंगे और इन्हें याद भी करेंगे तो आपको काफ़ी लाभ होगा। और परीक्षा के समय इस प्रकार के मुहावरे अक्सर पूछे जाते हैं और आपको उनके जवाब लिखने में कोई परेशानी नहीं होगी। तो इसी प्रकार लगातार मुहावरों से संबंधित हम वीडियो आपके लिए बनाते रहते हैं, आप उन्हें ज़रूर देखें और बार-बार उन्हें सुनें, समझें और याद भी करें। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। इसी प्रकार हिंदी वर्णमाला से संबंधित, क ख ग घ से संबंधित और भी अन्य मुहावरे हम आपके लिए वीडियो के माध्यम से अपलोड करने वाले हैं, तो आप इन्हें ज़रूर देखें और चैनल में जाएं और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। आज के लिए इतना काफ़ी है। आपका दिन शुभ हो।